नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, अंतरिक्ष वैज्ञानिकों की बिग बैंग थ्योरी के अनुसार ब्रह्मांड की उत्पत्ति आज से करीब तेरह सौ सत्तर करोड़ साल पहले हुई है। उसके तुरंत बाद ब्रह्मांड electron, proton, neutron, anti electron, photon जैसे कई पार्टिकल्स से भर गया। space में हर तरफ गैस के कई बादल बन गए और इन्हीं बादलों के अंदर तारों के निर्माण का कार्य शुरू हुआ। आज से करीब छह सौ चालीस करोड़ साल पहले हमारे सौर मंडल ने जन्म लिया। उसी के साथ नौ ग्रहों की उत्पत्ति भी हुई है। लेकिन शुरुआती दिनों में हमारे सौर मंडल में दो ऐसे ग्रह थे जो एक दूसरे से काफी मिलते जुलते थे, और वो ग्रह है पृथ्वी और venus, जिसे shukr grah भी कहा जाता है। वैज्ञानिकों के अनुसार venus और पृथ्वी जुड़वा बहनें हैं। shukr grah सौरमाला में दूसरे नंबर का ग्रह है और पृथ्वी तीसरा ग्रह। shukr grah आकार, वस्तुमान और कंपोजिशन के मामले में पृथ्वी से काफी मेल खाता है, परंतु shukr grah पर कार्बन डाइऑक्साइड छियानवे प्रतिशत और नाइट्रोजन तीन दशमलव पाँच प्रतिशत है, जो कि पृथ्वी से एकदम उलट है। शुक्र की सतह का तापमान चार सौ बासठ डिग्री सेल्सियस है, जो कि पृथ्वी के मुकाबले काफी ज्यादा है, और वहां पर वातावरण का दबाव भी पृथ्वी से काफी ज्यादा है। लेकिन प्राचीन काल में ऐसा क्या हुआ जिसने shukr grah को नरक में बदल दिया, जो कभी पृथ्वी की तरह हुआ करता था? हाल ही में हुए रिसर्च में NASA ने दावा किया है कि shukr grah पर प्राचीन समय में जीवन रहा होगा। उनका मानना है कि shukr grah पर बड़े बड़े समंदर थे और उपजाऊ जमीन भी थी। shukr grah का वातावरण सूरज के अतिनील किरणों से वहां की जीवन की रक्षा भी करता था। लेकिन करोड़ों सालों बाद कुछ ऐसा हुआ जिसने shukr grah का नक्शा ही बदल कर रख दिया। कुछ थ्योरीज के अनुसार shukr grah से कोई ऐसी बड़ी चीज टकराई जिसने shukr grah की घूमने की गति को धीमा कर दिया और उसे अपोजिट डायरेक्शन में घुमा दिया। सौरमंडल के सारे ग्रह एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमते हैं, बल्कि venus और यूरेनस ही ऐसे दो ग्रह हैं जो सूरज के इर्द गिर्द क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमते हैं। वैज्ञानिकों का मानना है कि जीवन को सक्षम वातावरण बनाने के लिए किसी भी ग्रह को एक सही गति में घूमना आवश्यक है, जो कि अब shukr grah नहीं घूमता है। shukr grah इतनी धीमी गति से घूमता है कि shukr grah का एक दिन पृथ्वी के एक सौ सत्रह दिनों के बराबर होता है। लेकिन क्या प्राचीन समय में जब टकराव से पहले shukr grah सही गति से घूमता था, तब वहां पर जीवन मौजूद था? इसका जवाब बहुत से अंतरिक्ष वैज्ञानिक हाँ में देते हैं। उनका मानना है कि करोड़ों सालों पहले shukr grah पर जीवन रहा होगा, लेकिन क्या वहां पर इंसानों की तरह जीव रहते थे? क्या वहां पर aliens रहते थे? क्या उनके जीवाश्म आज भी वहां पर मौजूद है? हाल ही के जापान के space प्रोब के रिसर्च के अनुसार venus पे कुछ ऐसा है जो ग्रेविटी वेव्स पे असर डालता है। वहां पर कुछ तो बड़ी चीज है, जैसे कोई पहाड़ या कोई बड़ी सी दीवार जो वहां पर रहने वाले प्राचीन लोगों ने बनाई होगी। फिलहाल वैज्ञानिक इसी खोज में जुटे हुए हैं। लेकिन आज के समय में shukr grah को केवल नरक ही कहा जा सकता है। वहां पर बादल पानी के नहीं हैं, बल्कि सल्फ्रिक एसिड के हैं। वहां का तापमान इतना ज्यादा है कि वो लीड को भी पिघला सकता है। शुक्र की तरफ देखकर हमें पृथ्वी का भविष्य नजर आता है। आज से करोड़ों साल बाद पृथ्वी का भी हाल शुक्र के जैसा ही होने वाला है, क्योंकि सूरज का आकार दिन ब दिन बढ़ता चला जाता है। जब शुक्र पर जीवन रहा होगा तब सूर्य आज से तीस गुना कम प्रभावशाली था, लेकिन समय के साथ सूर्य अधिक प्रभावशाली बनता जा रहा है और जब सूर्य का फ्यूल खत्म हो जाएगा, सूर्य रेड जायंट में बदल जाएगा और आसपास के सभी ग्रह सूर्य के अंदर समा जाएंगे और पृथ्वी से भी जीवन समाप्त हो जाएगा। वैसे देखा जाए तो पृथ्वी पर भी कुछ ऐसे बैक्टीरिया है जो कार्बन डाइऑक्साइड और एसिड में भी जीवित रह सकते हैं। क्या shukr grah पर भी कुछ ऐसे जीवित तत्व मौजूद हो जो वक्त के साथ बदलाव कर इतने भयानक वातावरण में जीवित रहने में कामयाब हो गए हो? आपको क्या लगता है, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद करता हूं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप और भी जानकारी वाले वीडियो देख सकें। धन्यवाद।